Hello and welcome back to my channel the Subject Masters. मैं हूं आपकी Ruchi Ma'am और आज हम क्या कर रहे हैं, हम हिस्ट्री का जो चैप्टर वन है french revolution, उसका मेरे ख्याल से आज ये लास्ट वीडियो होगा। इसके बाद हम चैप्टर टू शुरू करेंगे। तो इस लास्ट वीडियो में बेटा हम क्या करने वाले हैं, हम विद इन चैप्टर भी अगर आप ध्यान से पढ़ो या ध्यान से देखो तो काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ जो है NCERT बुक में दी हुई हैं। तो मेरे को लगा कि मुझे एक वीडियो उन पे भी बनानी चाहिए, बिकॉज जैसे जैसे आप वो एक्टिविटीज़ करते जाएंगे आपको जो है इस चैप्टर की और भी ज़्यादा क्लैरिटी हो जाएगी। तो बस अब हम जो है विद इन चैप्टर जो एक्टिविटीज़ हैं अब हम वो कर रहे हैं। ओके ना, सबसे पहला वाला जो एक्टिविटी इस चैप्टर में दिया हुआ है सबसिस्टेंस क्राइसिस के ऊपर। मुझे मालूम है कि ये आंसर जो है रेडीमेड टेलर आंसर जो है बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल है, पर फिर भी मैं ये डिस्कस कर रही हूँ क्योंकि मेरा एम आपको समझाने का है कि आखिर ये एक के बाद दूसरा कहाँ से आ रहा है और क्यों आ रहा है। क्योंकि ऐसे कॉपी पेस्ट तो बेटा आप मुझे पता है कर ही लोगे और कर भी रहे हो, बट मेरा एम आपको समझाने का है। तो I am hundred percent sure कि बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे और ऐसे हैं जो कि हर टॉपिक को जो है लॉजिकली समझ के करना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि कॉपी पेस्ट तो I am sure हर कोई कर सकता है। ओके now अगर आप इसको देखो ध्यान से तो इसमें जो है नीचे जो है इन्होंने इसी ये जो है इसके साथ जो है इन्होंने बहुत सारे नीचे ऑप्शंस भी दिए हुए हैं। तो ये एक दो तीन चार पाँच, चार पाँच बॉक्सेस, पाँच बॉक्सेस खाली हैं एंड पांच ही ऑप्शंस है, एक दो तीन चार पाँच। तो इसका मतलब कोई एक्स्ट्रा बॉक्स है ही, एक्स्ट्रा ऑप्शन है ही नहीं। तो that makes our life very simple. तो चलिए, तो सबसे पहले जो है शुरू करते हैं बैड हार्वेस्ट से। बेटा आपको पता है कि जब भी कोई बैड हार्वेस्ट होती है, या ये बेसिक जो है कुछ भी नहीं है, ये बहुत कोई रट्टे की ज़रूरत नहीं है, ये basic concept of supply and demand है जो कि आप डिटेल में आप इलेवेंथ क्लास की माइक्रो में करेंगे। पर आप खुद सोचो, अगर कोई क्रॉप फेल होती है या बैड हार्वेस्ट होता है तो इसका मतलब वो क्रॉप जो है ख़त्म हो गई है, क्रॉप फेल हो गई है, क्रॉप की अवेलेबिलिटी नहीं है। जब क्रॉप की अवेलेबिलिटी होएगी ही नहीं तो उसका क्या इम्पैक्ट आएगा? ऑब्वियसली जो है क्रॉप ही नहीं है अवेलेबल, तो सबसे पहले क्या होगा, उसकी स्केर्सिटी हो जाएगी, बिकॉज लोग तो खरीदना चाहते हैं, लोगों को तो खाना है, लोगों को तो सर्वाइव करना है, ठीक है ना। एंड जो चीज़ अवेलेबल नहीं होती है, जो चीज़ कम अवेलेबल होती है, जैसे कि आप कोई भी बहुत बड़ा ब्रांड ले लो, लाइक लुई विटॉन ले लो, या कोई भी आप फराडा ले लो, या कोई भी आप ब्रांड ले लो जिनके की प्रोडक्ट्स इतने कम अवेलेबल है मार्केट में कि एक आइटम भी होगा तो वो लाखों में बिकेगा, राइट। और अगर कोई बहुत ईजीली अवेलेबल है तो ऑब्वियसली वो सस्ते में मिलेगा।
तो same concept supply and demand का यहाँ पे हार्वेस्ट को लेकर है कि अगर आपकी बैड हार्वेस्ट हो जाती है किसी वजह से, जो है रेन्स नहीं आती है, क्रॉप फेल हो जाती है या ठंड बहुत ज़्यादा पड़ जाती है, जैसे फ्रांस के बारे में बात कर रहे हैं कि नदर्न पोल के पास आ जाता है फ्रांस, तो ऑब्वियसली इन सब में से अब आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए? Food rights, scarcity of grains, increase number of deaths, rising food prices, weaker bodies. Obviously क्या होना चाहिए बेटा सबसे पहले यहाँ पे? ऑब्वियसली जैसे कि मैंने अभी बताया कि सबसे पहले क्या होएगा, स्केर्सिटी ऑफ फूड ग्रेन्स हो जाएगा। Scarcity of food grains because क्योंकि हार्वेस्ट ही नहीं है तो फूड ग्रेन्स की अवेलेबिलिटी नहीं है, और जब किसी चीज़ की अवेलेबिलिटी कम हो जाती है तो ऑटोमेटिकली क्या होएगा, तो नेक्स्ट एरो है कि उसका क्या इम्पैक्ट आएगा। ऑब्वियसली क्या है, rising food prices. Food prices जो है वो बढ़ने शुरू हो जाते हैं, चीज़ें महंगी हो जाती हैं, ठीक है, इन्फ्लेशन होना शुरू हो जाता है। ओके, नाउ अब इसके बाद क्या है, the poorest can no longer buy bread. Obviously जो अब अगर कोई चीज़ महंगी हो जाती है, फूड प्राइसेस बढ़ जाते हैं, तो उसमें जो, जो पुअर लोग हैं जो कि अफोर्ड ही नहीं कर सकते, तो वो जो है ब्रेड ही नहीं खरीद सकते, ठीक है ना बेटा। ये सारी चीज़ें बताते हुए ना मेरे को ना सीरियसली अपने देश के लिए ना बहुत ज़्यादा पेट्रियाटिक फीलिंग शुरू हो रही है कि हम जब भी इंडिया के बारे में बात करते हैं, पुराने ज़माने के बारे में, हमें इंडिया के बारे में इस तरह की कोई बात करनी नहीं पड़ती है। और जो भी यहाँ पे पावर्टी आई वो आपको पता है जो है कॉलोनियल रूल के बाद आई, 1857 के बाद मेनली जो है यहाँ पे पावर्टी आई, क्योंकि वो सारा कुछ ड्रेन ऑफ वेल्थ जो है यहाँ से होता जा रहा था। तो मेरे को बहुत खुशी हो रही है कि ऐसा कुछ भी जो है इंडिया में नहीं था, बड़ी पेट्रियाटिक फीलिंग आ रही है इस वक्त मेरे को। पर चलिए आगे चलें। ओके, तो पुअरेस्ट जो थे वो ब्रेड खरीद नहीं सकते थे। अब नाउ इसके जो है इन्होंने आगे दो एरोज बनाई हैं, ठीक है। अब एक एरो में बेटा आगे जो है फर्दर वो एरो कनेक्ट हो रही है डिजीजेस एंड एपिडेमिक से। तो अब आपको खुद ही सोचना है कि अगर वो नहीं खरीद पा रहा है तो उसके क्या-क्या इम्प्लीकेशंस हो सकते हैं, और उसमें से कौन सा वाला, अब इसमें दो इम्प्लीकेशंस हैं इसका मतलब, पर उसमें से एक यहाँ पे आएगा लेफ्ट हैंड साइड वाले बॉक्स पे आएगा 3, और दूसरा जो है राइट हैंड साइड वाले बॉक्स पे आएगा। जो 3 वाला बॉक्स है वो ऐसा होना चाहिए जिससे कि आगे डिजीजेस और एपिडेमिक्स हो, कि बीमारी फैल जाए। अब आप खुद देखो ना, दो तो हमारे खत्म हो चुके, food rights, scarcity of grains, increase number of deaths, rising food prices, weaker bodies. अब आपको क्या लगता है कि क्या होना चाहिए? ओके, नाउ अगर कोई खरीद ही नहीं पाएगा ब्रेड और आगे हमें पता है कि उसकी वजह से डिजीजेस एंड एपिडेमिक्स होना है, तो ऑब्वियसली इसका मतलब उसका जो शरीर है सबसे पहले बहुत कमज़ोर हो जाएगा और वो कमज़ोर वीकर बॉडीज हो जाएगी। तो यहाँ पे आएगा वीकर बॉडीज, और वो वीकर बॉडीज की वजह से जो है डिजीजेस और बीमारियाँ जो है उसको होने लगेंगी, डिजीजेस एंड एपिडेमिक्स जो है उसको होने लगेंगे, ठीक है।
Now second important problem जो कि इसी वजह से है, क्योंकि पूरे जो है ब्रेड नहीं खरीद पा रहे हैं, तो एक और उसके वजह से जो इम्प्लीकेशन होएगा वो ऑब्वियसली अब इनमें से कौन कौन सा बचा, food riots and increase number of deaths. Yes quickly, बहुत सिंपल है, ये तो आपको भी पता है, ठीक है ना। ऑब्वियसली आपस में लूट खसोट शुरू हो जाएगी, मार पिटाई शुरू हो जाएगी, वो जो ग्रेन है, वो जो ब्रेड है, उसको खरीदने के लिए राइट्स शुरू हो जाएंगे, तो जिनको कहा जाता है फूड राइट्स, ठीक है। तो अब हमारे सारे यूटिलाइज हो गए, वन यूटिलाइज हो गया, टू यूटिलाइज हो गया, थ्री और फोर भी यूटिलाइज हो गया, तो ऑब्वियसली अब क्या बचा, तो डिजीज एंड एपिडेमिक्स भी हो रहा है, राइटिंग भी हो रही है, तो ऑब्वियसली अब इसके बाद क्या हो जाएगा, इसकी वजह से जो है deaths, high number of deaths जो है, इंक्रीज नंबर ऑफ डेथ्स होनी शुरू हो जाएंगी। तो वेरी सिंपल, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, but it is an intelligent question, interesting question है। ओके, नेक्स्ट एक्टिविटी जो विद इन दिस चैप्टर है वो बेसिकली इस एक टॉपिक के ऊपर है। अब ये बेसिकली टॉपिक क्या है, ये एक अगेन उन्होंने जो है कुछ अकाउंट दिया है, कोई राइटअप जो है कॉपी पेस्ट मारा, मतलब इस पे एक, अ, अ, लिया हुआ है NCERT में, तो दो अलग-अलग लोगों की ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। उसमें से अब ये जो क्वेश्चन है, what message is Young trying to convey here. Now इसमें जो दो इन्होंने डिस्कशन करी है, एक करा है जॉर्जेस डेटन डैंटन की और दूसरा है इंग्लिश मैन आर्थर यंग। नाउ ये जो क्वेश्चन है वो सिर्फ सेकंड वाले के ऊपर बेस्ड है, और वो क्वेश्चन क्या है कि ये जो आर्थ यंग, अ, जो है, ये आर्थर यंग, ये क्या कन्वे करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। Whom does he mean, वो किसको रेफर करते हैं जब वो स्पीक करते हैं, when he speaks of slaves, वो उनका यहाँ पे स्लेव से क्या मतलब है। Who is he criticizing, वो किसको जो है क्रिटिसाइज कर रहे हैं। What dangers does he sense in the situation of 1787? Now बेटा एक चीज़ देखो कि ये जो इन्होंने एक्सट्रैक्ट दिया है ये किसी एक इंग्लिश मैन है, मतलब, अ, ब्रिटेन के इंसान जो कि फ्रांस गए थे, उन्होंने वहाँ पे कुछ ऑब्जर्व करा और वहाँ पे जाके उन्होंने आगे जाके कुछ आर्टिकल्स लिखे। तो ये जो आर्टिकल्स उन्होंने लिखे थे ये 1787 में लिखे थे, विच मीन्स कि ये जो है रिवोल्ट से पहले के टाइम पे उन्होंने आर्टिकल लिखे थे, पर उस वक्त भी उनको जो है ना दो साल पहले का ये, अ, टाइम है, और इसका मतलब है कि तब तक जो है लुइस सिक्सटीन्थ जो है अभी भी किंग थे, पर उन्होंने कुछ एहसास ऑब्जर्व कर लिया था कि कुछ ना कुछ जो है देश के अंदर जो है अंदर ही अंदर जो है ना एक रिजेंटमेंट या नाखुशी जो है लोगों के बीच में स्प्रेड हो रही है।
ठीक है, तो अब चलिए फटाफट इसको पढ़ लेते हैं जिससे कि हम इन क्वेश्चंस को हैंडल कर पाएँ एंड इससे बेटा आपको थोड़ा सा और भी ज़्यादा समझ में आएगा एंड थोड़ा सा दिमाग में सेटल होगा, सो दैट कि आपको रट्टा ना मारना पड़े। आपको अगर अंडरस्टैंडिंग होगी तो आप अपनी लैंग्वेज में खुद ही लिख लोगे और वही मेरा एम है कि आपको इतनी अच्छी तरह से दिमाग में सेटल हो जाए कि आप खुद लिख सको। बेटा मैं चाहती ही नहीं कि आप रट्टे मारो, ना जाने क्यों ये सारे के सारे टीचर्स कहते हैं कि NCERT को रटो, NCERT क्यों रटना है, हम अगर समझ रहे हैं तो हम खुद लिख सकते हैं अपनी खुद की लैंग्वेज में, ठीक है ना। हमारे को NCERT नहीं रटनी, हमें NCERT समझनी है, ठीक है। आपने NCERT नहीं रटा मारना, आपने उसको समझना है, ठीक है। चलिए, He who decides to be served and waited upon by slaves, he मतलब कि जो इंसान ये डिसीजन लेता है कि उसको सर्व करा जाए, he who decides to be served, जो कि ये चाहता है या जो डिसाइड करता है कि मुझे हर वक्त सर्व करा जाए एंड मेरी इंतज़ार करी जाए, वेटेड अपॉन बाय स्लेव्स, और इंतज़ार कौन करे, स्लेव्स इंतज़ार करें, ठीक है। तो मेरी इंतज़ार करी जाए, ill treated slaves at that, और वो भी कौन से, इल ट्रीटेड स्लेव्स, ठीक है, वो स्लेव्स जिनको कि बहुत ज़्यादा जो है इल ट्रीट करा जा रहा है ना। बेटा यहाँ पे अब ये दो चीज़ें हैं, अब इसमें पहले ही क्वेश्चन है कि हुम, क्या मैसेज वो कन्वे करने की कोशिश कर रहे हैं यंग, और दूसरा वो किसके बारे में बात कर रहे हैं जब वो स्लेव्स के बारे में बात करें। पर एनीवेज आगे चलते हैं, अभी पहले कुछ टेक्स्ट स्टार्ट पढ़ लेते हैं, then will answer. Must be fully aware, उसको ये पता होना चाहिए that by doing so he is placing his property and his life, कि ऐसा करके कि वो जो है वो ये चाहता है कि दूसरे लोग हर वक्त मेरे को सर्व करें, मेरी इंतज़ार करते रहें, और वो भी वो लोग जिनको कि वो हर वक्त इल ट्रीट कर रहा है। जो भी इंसान ऐसा काम करता है उसको ये पता होना चाहिए कि इस तरह से वो करके अपनी प्रॉपर्टी, अपनी खुद की प्रॉपर्टी और अपनी लाइफ जो है वो ऐसी सिचुएशन में डाल रहा है। He is putting his, uh, property and his life in a situation which is very different, वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है from that he would be in, उस सिचुएशन से बहुत ज़्यादा डिफरेंट होगी had he chosen the services, अगर उसने ये चूज करी होती services of free and well treated men. Now अब ये दो, वो ये कह रहा है कि अगर कोई इंसान ये डिसीजन लेता है कि मेरे को हमेशा सर्व करा जाए तो वो अपनी प्रॉपर्टी को और अपनी लाइफ को एक ऐसी सिचुएशन में डाल रहा है जो कि बहुत अलग होगी उस सिचुएशन से जिसमें कि वो सर्विसेज लेता है। मैं ये नहीं कह रही वो सर्विसेज नहीं लेता, वो ये कह रहा है कि मैं सर्विसेज लेता है बट जिनको कि स्लेव्स की तरह ट्रीट ना करा जाए, बल्कि जो कि फ्रीली काम कर रहे हैं और जिनको कि वेल ट्रीट करा जा रहा है। फ्रीली मतलब अपनी इच्छा से, यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट, अपनी इच्छा से काम कर रहे हैं और जिनको कि वेल ट्रीट करा जाए, अच्छे से ट्रीट करा जाए। And he who chooses to dine to the accompaniment, और जो कि ये चूज करता है कि मैं बैठ के खाना खाऊं।
To the accompaniment of his victims groans, कि मैं खाना खाऊं किस वक्त, जब जो मेरे विक्टिम्स हैं वो परेशान हो रहे हों, वो ग्रोन कर रहे हों, वो क्रिब कर रहे हों, ठीक है। मैं ना, मैं खाना खा रहा हूँ और साथ में जो है मेरे पास जो चारों जो मेरे विक्टिम्स हैं वो परेशान हो रहे हैं, वो ग्रोन कर रहे हैं। अगर इस सिचुएशन में भी मैं चूज करके आराम से बैठ के खाना खा सकता हूँ, ठीक है, देन शुड नॉट कंप्लेन, तो वो उस इंसान को कभी भी कंप्लेन नहीं करना चाहिए। If during a riot his daughter gets kidnapped और his son's throat is slit, तो उसको कभी भी कंप्लेन नहीं करना चाहिए अगर कोई रायट के दौरान उसकी डॉटर किडनैप होती है या सन का जो थ्रोट है वो स्लिट होता है। यहाँ पे this is horribly violent statement, मैं इसको और एक्सप्लेन नहीं करना चाहूँगी, I don't want to talk about it, but anyway since ये आपके एक्टिविटी का पार्ट है तो मैं थोड़ा सा करा देती हूँ, but I really don't want to talk about this. This is horribly violent and I do not approve of this. In fact I don't know why जो है ncert वाले जो है इस तरह के एक्सट्रैक्ट्स रख रहे हैं और उसके ऊपर जो है क्वेश्चंस भी पूछ रहे हैं। Anyways, what message is Young trying to convey here? Now the question is कि यंग जो ये आर्थर यंग है ये क्या मैसेज यहाँ पे कन्वे करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आर्थर यंग जो है यहाँ पे ये मैसेज कन्वे करने की कोशिश कर रहे हैं, basically he is talking about King Louis sixteen कि कि उन्होंने जो है अपने चारों ओर ऐसे लोग रखे हुए हैं जो कि उन्हीं की तरह जो है बिल्कुल आ, बाकी लोगों को 90% पॉपुलेशन जो कि थर्ड एस्टेट की है उनको इल ट्रीट करते हैं, उनसे सर्विस करवाते हैं, उनको पेमेंट्स भी नहीं करते हैं, उनके ऊपर मैनेजरियल ड्यूटीज़ लगाते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है कि आ, जो इसमें ऑथर है वो उसका मतलब क्या है, जो स्लेव्स के वर्ड से मतलब क्या है। बेटा यहाँ पे जो स्लेव्स का जो वर्ड है उसका लिटरल मीनिंग नहीं है, फिग्यूरेटिव मीनिंग है। आपने जो है इंग्लिश ग्रामर में करा होगा literal meaning and figurative meaning. Literal होता है कि जो एग्जैक्टली उसी वही चीज़ ले रहे हो, फिग्यूरेटिव इज कि बोलना कुछ चाह रहे हो, कह कुछ रहे हो। तो बेसिकली यहाँ पे जो स्लेव्स का वर्ड यूज़ करा गया थर्ड एस्टेट के लिए यूज़ करा गया, जिनको भी स्लेव्स की तरह ट्रीट करा जाता था। एक्चुअल प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं थे स्लेव्स की तरह, बट उनको जो है उसी तरह से ट्रीट करा जाता था। उनके ऊपर इतनी सारी रूल्स एंड रेगुलेशंस लगा रखे थे, उनके ऊपर कोई राइट्स नहीं थे, ठीक है, उनके, उनके पास लैंड बहुत कम थी, उनके पास ड्यूटीज़ बहुत सारी लगा रखी थी। तो यही चीज़ जो है ये जो ऑथर आर्थर यंग है ये जो है यहाँ से कन्वे करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो भी ऐसा काम करेगा वो इसका मतलब आगे आके आगे आने वाले टाइम में he is going to face some trouble. तो वो अपनी प्रॉपर्टी को और अपनी लाइफ को एक डेंजर में डाल रहा है, ठीक है, in a situation which is very different.
वो एक डेंजर में डाल रहा है, मतलब वो डेंजरस सिचुएशन में अपने आप को डाल रहा है as compare to a situation जिसमें कि ये लोग वो उनकी सर्विसेज ले जब वो लोग खुद अपनी इच्छा से काम करना चाहें। ठीक है, तो who is he criticising? He is criticising obviously the first two estates, जो पूरे जो पहले दो एस्टेट्स थे, स्पेशली किंग लुइस 16 जो कि उनके राजा थे और वो कुछ भी नहीं कर रहे सिचुएशन को इम्प्रूव करने के लिए। What dangers does he sense in the situation of 1787? और वो इस सिचुएशन में क्या डेंजर्स सेंस कर रहे हैं? ऑब्वियसली वो, वो जो सेंस कर रहे हैं वो रिवोल्ट या रेबेलियन का डेंजर जो है वो सेंस कर रहे हैं कि अगर ऐसा होता रहे तो आगे जाके जो है ना ऑब्वियसली पब्लिक जो है रिवोल्ट करने का हक रखेगी, क्योंकि वो करेगी, क्योंकि वो भी कभी ना कभी आके दुखी हो जाएगी। ठीक है, ओके, नाउ ये जो ऊपर वाला जो एक्सट्रैक्ट है जॉर्जेस डैंटन के बारे में, ये अगर आप क्विकली रीड करें तो हो सकता है टीचर जो है इसमें भी क्वेश्चन दे दे, बट ये बहुत सिंपल एक्सट्रैक्ट है और ये बेसिकली किसके बारे में है कि एक जो है जो पर्सन है जो कि बाद में जो है french revolution में काफ़ी एक्टिव हो गए थे, पर जिन्होंने 1793 में एक एक्सट्रैक्ट लिखा था अपने पास्ट के बारे में, अपनी यंग एज के बारे में। ठीक है, बिफोर द French Revolution उन्होंने क्या फेस करा था, तो इन्होंने फेस करा था कि वो उनकी एजुकेशन उन्होंने ले ली थी। तो I was educated in a residential college of Plessis, तो उन्होंने एजुकेशन तो उनको ले ली थी पर उनको नौकरी नहीं मिल रही थी कहीं पे भी। ठीक है ना, तो स्टडीज उनकी कंप्लीट हो गई थी पर उसके बाद उनको नौकरी नहीं मिल रही थी, क्योंकि हर जगह कोई ना कोई कोई ना कोई बहाना मिल रहा था, उनको नौकरी नहीं मिल पा रही थी। और ये इसमें ये बहुत आसानी से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नौकरी आखिर क्यों नहीं मिल रही थी। तो उस ज़माने में उनको नौकरी ऑब्वियसली इसलिए नहीं मिल रही थी क्योंकि जो वो सिस्टम था कि जो जॉब होगी वो बाय बर्थ ही डिसाइड हो जाती है कि एक प्रीस्ट का बेटा ही प्रीस्ट बनेगा। तो वो कहीं पे भी जा रहे थे वो उनके फादर का पूछते थे कि आपके फादर क्या करते हैं, तो वो मना कर देते थे कि ना तो उनको प्रीस्ट की नौकरी मिलती थी, ना उनको किंग के रॉयल्स की कोई नौकरी मिलती थी, वो जो नौकरी करना चाहते थे वो नहीं मिल पाती थी। तो बेसिकली इसमें जो है वो जो जॉर्जेस डेंटन है इन्होंने जो है ये प्रॉब्लम अपनी एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, जो कि उस टाइम पर फ्रेंच सोसाइटी में था कि जो तुम्हारी जो नौकरी है जो भी है वो बाय बर्थ डिसाइड होती है। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाले पे बात करते हैं। ओके, नाउ ये है declaration of the rights of man and citizen. ठीक है, तो अब इसमें क्या है कि अब ये इसमें हमने ऑलरेडी रीड करा था चैप्टर के टाइम पे कि छह डेक्लेरेशंस हैं इसमें और आगे भी थे, पर ये जो इसके क्वेश्चंस हैं ये इन्हीं छह से रिलेटेड है। कंपेयर द पॉलिटिकल राइट्स, जो थर्ड वाला जो टॉपिक है यहाँ पे, compare the political rights which the constitution of 1791, 1791 में आपको याद है नेशनल असेंबली बन गई थी, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की जो है फ्रांस में आ गया था।
The constitution of 1791 gave to the citizens with articles 1 and 6। तो इसमें जो है हमने 1 एंड 6 के बारे में वो सवाल पूछ रहा है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा था और फाइनली उन्होंने इम्प्लीमेंट क्या करा। Gave to the citizens with article 6 and, uh, first and 6 of the declaration. Are the two documents consistent? Do the two documents convey the same idea? अब वो बेसिकली ये पूछ रहा है कि जो declaration of rights of man and citizen जो कि, अ, ओरिजिनली इन्होंने बनाया था, लोगों ने मिल के बनाया था, सब मिल के लोगों ने बनाया था वो, और जो बाद में कॉन्स्टिट्यूशन जो अडॉप्ट करा गया, क्या उसमें जो है सेम चीज़ें थी या नहीं थी, या आपको कुछ फ़र्क लग रहा है? Do the two documents convey the same idea? क्या वो दोनों जो चीज़ें हैं, एक कॉन्स्टिट्यूशन और दूसरे declaration of rights of man and citizen, ये कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था, ये एक लोगों की ओपिनियंस थे कि ऐसा होना चाहिए। तो ये जो ओपिनियंस है क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन के साथ मैच कर रहा है, और इसमें जो है उनका फोकस पर्टिकुलरली 1 एंड 6 पे है, ठीक है। अब आप देखो when, 1 में क्या है, men are born and remain free and equal in rights. अब आप देखिए 1 में जो है ये बहुत स्पेसिफिकली इस बात को बोल रहा है, इक्वल इन राइट्स। नेक्स्ट जो है law is the expression of the general will, all citizens have the right to participate in its formulation formation. अब आपको देखो जो लॉ है, लॉ के बारे में बताया जा रहा है कि सारे सिटीजन्स को हक है पार्टिसिपेट करने का इन इट्स फॉर्मेशन, क्योंकि फाइनली वो जो लॉ है वो किसके ऊपर लगना है, वो तो लोगों के ऊपर ही लगना है ना। तो जब वो लॉ लोगों के ऊपर ही लगेगा तो लोगों को ही परमिट होना चाहिए कि वो लॉ मेकिंग में जो है पार्टिसिपेट कर सकें, ठीक है। इन इट्स फॉर्मेशन पर्सनली या तो वो खुद करें और थ्रू देयर रिप्रेजेंटेटिव्स, या तो वो खुद पार्टिसिपेट करें या अपने रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू करें। All citizens are equal before it. Now basically बेटा वो क्या कह रहा है कि ये जो है ये कह रहा है कि लॉ जो है वो सब लोगों पे इम्प्लीमेंट होता है, हर एक के लिए वो बराबर है। तो जब सब पे इम्प्लीमेंट होता है तो उसकी जो फॉर्मेशन है कि क्या लॉ होना चाहिए, किस तरह का लॉ होना चाहिए, उसमें भी तो सबका बराबर का हिस्सेदारी होनी चाहिए। या तो हर इंसान खुद करे या अपने रिप्रेजेंटेटिव्स की तरफ करे। इसका मतलब ये क्या दर्शा रहा है, ये बात कर रहा है वोटिंग का, कि हर इंसान को वोटिंग का राइट होना चाहिए। इसका मतलब ये बात कर रहा है यूनिवर्सल फ्रेंचाइज का, कि हर आदमी को, हर इंसान को लॉ जो है वो हर एक के ऊपर लगता है, हर इंसान के ऊपर जो है वोटिंग, हर इंसान को वोटिंग राइट होना चाहिए, वोट और जो है इलेक्ट होने का भी राइट होना चाहिए, तभी वो इलेक्ट करने के बाद जो है वो लॉ मेकिंग में पार्टिसिपेट करेगा। ना ये था ओरिजिनल ओपिनियन लोगों का, ठीक है। बट क्या कॉन्स्टिट्यूशन जो बाद में अडॉप्ट करा गया 1791 में, क्या उसमें ये बात थी? अब आप मुझे सोच के बताओ कि आपको लगता है कि क्या उसमें ये बात थी?
हाँ, क्या आपको क्या लगता है? ओके, ऑब्वियसली बेटा नहीं थी, क्योंकि उन्होंने तो उसमें क्या कह दिया था कि ऑल मैन सिर्फ 25 साल से ऊपर के लोगों को वोटिंग राइट दे दिया था, मतलब वो ही लॉ मेकिंग में पार्टिसिपेट कर सकते थे। प्लस जो है उसके बाद जो है सिर्फ वो लोग पार्टिसिपेट कर सकते थे जो कि जो है टैक्स देते थे, ठीक है ना, और या फिर वो इलेक्ट हो सकते थे, वो इलेक्शन में खड़े हो सकते थे जो कि बहुत ज़्यादा टैक्स दें। इसका मतलब जो एक्चुअल कॉन्स्टिट्यूशन में तो मेन को इक्वल माना ही नहीं गया, जो टैक्स पेयर्स हैं उनको बहुत हाई लेवल पे माना गया, उनको एक्टिव सिटीजन्स बोला गया कि यही लोग हैं जो कि लॉ मेकिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट करेंगे, जो कि कंट्री का बहुत छोटा हिस्सा था, सिर्फ 20% पॉपुलेशन थी, ठीक है, बाकियों को इसका मतलब उनके बराबर नहीं समझा जा रहा था, ठीक है ना। तो एक्चुअल कॉन्स्टिट्यूशन में और डेक्लेरेशन में देयर इज अ डिफरेंस, और यही चीज़ जो है इस क्वेश्चन में पूछी गई है। So are the two documents consistent? Obviously no, there is a difference, there is a dichotomy दोनों के केस में। Obviously both are at polar opposite ends. जहाँ पे कि declaration talks about equality of every man, वहीं पे जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बात क्या करता है, it gives preference to the tax payers, ठीक है। So do the two documents convey the same idea? Obviously no, दोनों के दोनों documents do not convey the same idea. Rather जो कॉन्स्टिट्यूशन है gives a preferential treatment to the tax payers, while the Declaration of Rights of Man uh, gives equal treatment to every man irrespective of his financial status. समझ में आ गई बेटा? ठीक है, क्लियर? चलो next question. Which groups of the French society would have gained from the Constitution of 1791? कि जो अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था 1791 में, तो अब फ्रांस की इकोनॉमी का या फ्रांस की जो कंट्री है उसमें कौन से लोगों ने गेन करा होगा? Obviously the richer sections who were the tax payers, क्योंकि उनको जो है वोट करने का भी राइट था और इलेक्ट होने का भी राइट था। Which groups would have had reasons to be dissatisfied? अगर आपको याद हो तो ये एक सिमिलर क्वेश्चन जो है उसमें भी था, ncert के बैक क्वेश्चन में भी है, बट इसमें इन्होंने एक्टिविटी के फॉर्म में भी दे रखा है। तो कौन से ग्रुप्स के पास रीजन था टू बी डिससेटिस्फाइड, ये मैंने तब भी बताया था आपको कौन कौन से, obviously women and the poor class who could not pay taxes, ठीक है। What developments does Marat anticipate in the future? अब ये मराट का जो है टेक्स्ट, I am not sure ये मैंने लिखा है कहीं पे, यस uh, नहीं सॉरी, मराठ का मैंने टॉपिक टेक्स्ट नहीं लिखा, पर एनीवेज आप रीड कर लेना। तो uh, जो है what developments does Marat anticipate in the future. तो मराट भी अगर आप उसका जो टेक्स्ट रीड करें, सोर्स बी को रीड करें, तो उसमें भी उसमें यही कह रहा है कि अगर ऐसा चलता रहेगा तो पब्लिक विल रिवोल्ट, कि इस तरह से जो है ये नॉन स्टॉप जो है ये सिचुएशन नहीं चल सकती। Okay, imagine the impact of the events in France on neighboring countries such as Prussia, Austria, Hungary or Spain, all of which were absolute monarchy. तो अब ये सवाल पूछ रहा है कि आप इमेजिन करो कि ये जितने भी इवेंट्स थे जो फ्रांस में जो उस वक्त हो रहे थे, ऑब्वियसली बात तो फैलती है, अगर जो है श्रीलंका में कुछ हो रहा है या पाकिस्तान में कुछ हो रहा है या चाइना में कुछ हो रहा है या बांग्लादेश में कुछ हो रहा है, ऐसा तो है नहीं कि इंडिया में कुछ पता ही नहीं चलेगा, ठीक है ना। तो पता तो चलता है और हमारी उसके हिसाब से एक रिस्पॉन्स भी होता है, एक रिस्पॉन्स मैकेनिज्म भी होता है, एक रिएक्शन भी होता है कि हमें अब कैसे बिहेव करना है, कैसे रिएक्ट करना है। जैसे कि इस वक्त रशिया यूक्रेन वॉर हो रही है तो we have our own response mechanism. तो सेम चीज़ उन्होंने यहाँ पूछी है कि जो इस वक्त जो है फ्रांस में जो ये इवेंट्स हो रहे थे तो उसका आपको क्या लगता है जो नेबरिंग कंट्रीज है such as Prussia, Austria, Hungary, Spain, इन सब पे क्या असर हो रहा होगा जो कि खुद भी एक एब्सोल्यूट मोनार्कीज थे, मतलब जहाँ पे कि कंप्लीट मोनार्की थी, किंग के पास ही हर पावर थी, देयर वाज नो लॉ, मतलब अलग से कोई लेजिस्लेचर या असेंबली नहीं थी, अलग से कोई जुडिशरी नहीं थी, king was the absolute leader of the country. तो उनके ऊपर क्या असर आ रहा होगा? How would the kings, traders, peasants, nobles or members of the clergy here have reacted to the news of what was happening in France? तो वहाँ पे उस कंट्री की जो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटा के जो लोग थे, उस कंट्री के जो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटा के जो लोग थे, उन्होंने जो है कैसे रिएक्ट करा होगा। ना बेटा बहुत आसान सी बात है, आपको क्या लगता है कि उन्होंने कैसे रिएक्ट करा होगा? ऑब्वियसली जो किंग्स हैं या जो नोबल्स हैं, जो क्लर्जी हैं, क्योंकि ये सारा रिवोल्ट किसके खिलाफ था? ये पब्लिक का इन तीन लोगों के खिलाफ था, king, clergy and the nobles, ठीक है ना, जो कि फर्स्ट टू एस्टेट बनाते हैं। तो सेम जब बातें बाहर जब जा रही थी तो वहां पे भी तो किंग, क्लर्जी या नोबल्स को अपने लिए एक डर लग रहा होगा कि सेम सिचुएशन अगर यहाँ पे अपने कंट्री में भी रिपीट हो गई तो we also face, we are also likely to face a similar kind of a situation, ठीक है ना। एंड सिमिलरली अब उन्होंने दूसरा जो पूछा है कि ये ट्रेडर्स हैं, पेजेंट्स हैं, उन पे क्या रिएक्शन आ रहा होगा? Obviously they would be getting encouraged, they would be delighted कि इस तरह की इसका मतलब पॉसिबिलिटी है that you can overthrow the monarchy, monarchy को हम उठा के फेंक सकते हैं and that monarchy can be replaced by an alternative system of governance which is called democracy, ठीक है ना। तो अभी तो इसीलिए अगर आपको याद हो कि इसके बाद जब कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन जाती है तो किंग लुइस जब बहुत डिस्ट्रस्ट, मतलब मतलब he was not happy with the situation, he was not happy with the events that were happening, तो वो ऑस्ट्रिया को इनवाइट करता है कि आप जो है आके कंट्री में अटैक करो। एंड then फिर उसके बाद वो अपनी वीटो पावर ही यूज़ करता है कि मैं अपनी आर्मी को लड़ने के लिए नहीं भेजूंगा, क्योंकि उसी ने तो इन्वाइट करा था और उसने कि आप आगे ये जो रेवोल्यूशन कंट्री में हुआ हुआ या जो रेवोल्यूशनरीज हैं इनको जो है रेवोल्यूशन को दबा दो, ठीक है ना। तो वो ऑस्ट्रिया इसीलिए तो एग्री करा था कि मेरे को करना पड़ेगा, मदद करनी पड़ेगी, नहीं तो कहीं ऐसा ना हो कि फ्रांस की ये सिचुएशन हमारे यहाँ भी रेप्लिकेट हो जाए, हमारे यहाँ भी रिपीट हो जाए, हमारे भी जो पेजेंट्स हैं, हमारे यहाँ भी जो ट्रेडर्स हैं वो भी कुछ सीख के जो है रिवोल्ट कर दें, ठीक है ना। सो इसमें जो है दो अलग आपने आंसर देने हैं, वन पेजेंट्स ट्रेडर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, टू जो है किंग क्लर्जी नोबल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कि वो जो थे बहुत डरे हुए थे, they were sceptical, they wanted to suppress the revolt, और इसीलिए वो जो है they agree to the king Louis sixteen request for attacking France. और दूसरी तरफ जो था आपको ओपिनियन uh, देना है ट्रेडर्स का एंड पेजेंट्स का, जिसमें कि they were actually getting enthused and encouraged to organize a similar kind of revolt in their own country. ठीक है बेटा, क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें? चलो अब आगे चले। ओके ओके, चलो अब आगे चलते हैं। Now what is liberty? Two conflicting views. अब नाउ ये जो क्वेश्चन है ये है इन दो व्यूज के ऊपर। एक है बाय जो मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियर के एक सपोर्टर हैं, उन्होंने लिखा अबाउट लिबर्टी, एंड दूसरा जो कि एक रेवोल्यूशनरी थे डेस्मोलिन्स, जो कि मैंने आपको समरी वीडियो में भी बताया था कि जैकोबियन के मेनली दो दो बड़े जो क्रिटिक थे जिनके के नाम आपको याद रखने चाहिए। वन वन जो है आ, आ, ये डेस्मोलिन्स एंड then जो है जो लेडी थी, जो गॉर्जस जो लेडी थी, ठीक है, इन दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये डेस्मोलिन्स जो थे, he was a critic of the Jacobin movement and particularly Maximilien Robespierre. तो इन दोनों ने अपना अलग अलग जो है एक अकाउंट लिखा है अबाउट लिबर्टी की। लिबर्टी की डेफिनेशन दोनों ने, आप देखो सेम वर्ड को दो जने डिफाइन कर रहे हैं बट अपने अपने नजरिए से डिफाइन कर रहे हैं। डेस्मोलिन्स लिबर्टी को एक अलग तरीके से डिफाइन कर रहा है एंड ये जो है मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियर के जो सपोर्टर हैं ये लिबर्टी को एक अपनी अलग तरीके से डिफाइन कर रहे हैं। और यही क्वेश्चन है, compare the views of Desmoulins and Robespierre. How does each one understand the use of state force? कि आप दोनों को कंपेयर करो और जो है और दोनों के दोनों जो है किस तरह से जो है डिफेंड करते हैं या जस्टिफाई करते हैं या अंडरस्टैंड करते हैं जो स्टेट जो इतना रूथलेसली काम कर रहा है, जो स्टेट की जो मशीनरी है, जो उसकी पुलिस है, जो उसकी एडमिनिस्ट्रेशन है, जो उसकी आर्मी है, जो इतना ज़बरदस्ती फोर्सफुली जो है ना सबको, किसी को मार रही है, किसी को पीट रही है, किसी को जेल में डाल रही है, किसी को एग्जीक्यूट कर रही है, ठीक है। तो ये जो स्टेट फोर्स की जो इस्तेमाल है, दोनों जो है उनका दोनों का क्या नज़रिया है उसकी तरफ। What does Robespierre mean by the war of liberty against tyranny? लेकिन मैं अपना पेन निकाल लेती हूँ कि रॉबर्सपियर क्या कहना चाहते हैं। What does Robespierre mean, वो क्या कहना चाहते हैं बाय ये जो फ्रेज है, जो फ्रेज क्या है, war of liberty against tyranny. How does Desmoulins perceive liberty? Desmoulins liberty को कैसे परसीव करते हैं, वो कैसे देखते हैं? Refer once more to source C. What did the constitutional laws and the rights of individual lay down? Discuss your views in the class. Okay, तो source C मतलब वो जो declaration of rights to man and citizen है वो वाला, उसमें भी आपने लिबर्टी की डेफिनेशन को पढ़नी है कि वहाँ पे जो है इंडिविजुअल के लॉज के बारे में जो है क्या बात कही गई है। नाउ चलो पहले सबसे पहले तो इनको देख लेते हैं कि अब लिबर्टी के बारे में डेस्मोलिन्स क्या कह रहे हैं। Some people believe that liberty is like a child. एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड। लिबर्टी, अब डेस्मोलिन्स लिबर्टी के बारे में क्या कह रहे हैं? Liberty is happiness, reason, equality, justice. It is the declaration of rights. You would like to finish off all your enemies by guillotining them. क्या तुम जो है, तुम जो है अपनी सारी एनिमीज को फिनिश करना चाहते हो? मतलब ये मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियर के लिए बोला जा रहा है कि क्या तुम अपने सारे एनिमीज को फिनिश करना चाहते हो बाय गिलोटाइनिंग देम, उनको मार के। Has anyone heard of something more senseless? क्या किसी ने इससे ज़्यादा बेकार और ब-, ब-, बेकार बात सुनी है? Would it be possible to bring a single person to the scaffold without making 10 more enemies among his relatives, relations and friends? ये हमने पूरा जो है उसमें वीडियो के दौरान भी पढ़ा था कि इसमें वो बेसिकली पूछ रहे हैं कि क्या तुम किसी को एग्जीक्यूट कर सकते हो, मार सकते हो, उसको स्कैफोल्ड तक ला सकते हो विदाउट, बिना उसके जो रिलेटिव्स हैं उनको नाराज़ करे या उनको अपना दुश्मन बनाए हुए। तो अगर एक को मारोगे तो उसमें से 10 तुम्हारे और दुश्मन खड़े हो जाएंगे, क्योंकि जो कि उसके रिलेटिव्स हैं, फ्रेंड्स हैं, जो कि नाराज़ हैं तुम्हारी इस हरकत से, ठीक है। तो ये नज़रिया है डेस्मोलिन्स का कि जो कि लिबर्टी को हैप्पीनेस, रीजन, इक्वालिटी, जस्टिस मानते हैं, ठीक है। Look at these terms. On the other hand ये मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियर के ओपिनियंस हैं, ठीक है, तो जो कि उन्होंने लिखे थे। और इसमें क्या कह रहा है, to establish and consolidate democracy, to achieve peaceful rule of constitutional laws, we must first finish. Look at the term, और यही चीज पूछी गई है, हमें सबसे पहले फिनिश कर देना चाहिए, खत्म कर देना चाहिए। क्या? War of liberty against tyranny. मतलब ये खुद ही मान रहे हैं कि मैं जो हूँ टायरनी हूँ, मैं जो हूँ मतलब बहुत रूथलेसली या बहुत ज़्यादा ग्रूसम तरीके से जो है कंट्री को रूल कर रहा हूँ। तो और ये पर ये साथ में ये भी कह रहे हैं कि ये जो लोगों की जो वॉर है लिबर्टी की, कि हमें लिबर्टी चाहिए, हमें फ्रीडम चाहिए, हमें इक्वालिटी चाहिए, हमें हैप्पीनेस चाहिए, जस्टिस चाहिए, ये जो वो उन्होंने वॉर क्रिएट कर रखी है, वो जो रिवोल्ट कर रहे हैं, ठीक है, इसको जो है हमारे को फिनिश करना पड़ेगा। ये हमारा काम है, हमें जो है ये जो वॉर ऑफ लिबर्टी है इसको हमें लोगों की लिबर्टी नहीं चाहिए। अब आप खुद देखो कि ये जो मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियर है, ये किंग लुइस के बारे में जो बात कहते थे उसके खिलाफ जब इन्होंने रिवोल्ट करा, तब ये लुइस के बारे में जो बात कहते थे उन्होंने खुद वही करा जब ये खुद जो है कंट्री के इलेक्टेड लीडर बन गए, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं कि they should, he should finish this war, इसको ख़त्म कर देना चाहिए, कर्टेल कर देना चाहिए अगेंस्ट टायरनी। खुद ही मान रहे हैं कि हाँ मैं टायरनी कर रहा हूँ। वी मस्ट एनिलेट, एनिलेट मतलब बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए, मार डालना चाहिए। The enemies of the republic at home and abroad, जो रिपब्लिक, जो ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिपब्लिक बना है, कॉन्स्टिट्यूशनल ये जो रिपब्लिक बना है कंट्री, तो ये जो है इसको, इसके जितने भी एनिमीज़ हैं इनको जो है ख़त्म कर देना चाहिए। लोग रिपब्लिक के एनिमीज नहीं थे, लोग किसके एनिमी थे? मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियर के बिहेवियर के एनिमी थे, ठीक है ना। उनको जो है रिपब्लिक चाहिए था। ये इसमें मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियर टोटली जो है एक अलग व्यू पॉइंट करने की कोशिश कर रहा है। वो लोग इसके खिलाफ थे कि वो जो जिस तरह से बिहेव कर रहा है। और else we shall perish, we shall मतलब वो कह रहा है कि अगर हम लोगों ने इन लोगों को नहीं रोका तो हम लोग पैरिश हो जाएंगे। In time of revolution a democratic government may rely on terror, मतलब ये खुद ही कह रहा है कि अगर रेवोल्यूशन के दौरान जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है उसको हक है कि वो टेरर पे रिलाई करे। नाउ टेरर पे रिलाई करने का हक बेटा किसी को भी नहीं है। This is absolutely wrong, और इसी वजह से इनको बाद में जो है अरेस्ट करके एग्जीक्यूट कर दिया गया था, बिकॉज टेरर और वायलेंस और any physical abuse of any any kind in any manner is strongly unjustified, is strongly condemnable, ठीक है। तो उसका जो है हमेशा अपोज करना चाहिए, कंडेम करना चाहिए। तो ये ये कह रहे हैं may rely on terror, but no, this is wrong, one should never rely on terror. Terror is nothing but, तो आगे मैं ये सब नहीं पढ़ती हूँ क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बेकार की बातें हैं, तो I am not going to read this, but anyways, तो ये जो है ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस है between two people and this is what you have to analyse, ठीक है। What did the constitutional laws on the rights of individual lay down? और जबकि कॉन्स्टिट्यूशन या जो declaration of rights of man है, है उसमें राइट्स ऑफ इंडिविजुअल फ्रीडम क्या था कि हर कि हर पॉलिटिकल एसोसिएशन का क्या हक, क्या फर्ज है टू प्रिजर्व, हर इंसान का राइट को प्रिजर्व करना। और वो कौन कौन से राइट्स थे? लिबर्टी के, प्रॉपर्टी के, सिक्योरिटी के। तो ये नेशन का फ़र्ज था कि वो हर इंसान की राइट्स को प्रिजर्व करे। और जबकि जो है ये जैकोबियन गवर्नमेंट या जिसको कि रेवोल्यूशनरी गवर्नमेंट भी कहते हैं, ये टोटली उसके उल्टा काम कर रही थी, ठीक है। चलिए ओके, नाउ ये है क्वेश्चन ऑन ओलंपे डी गॉर्जेस जो थी, जिन्होंने अपना खुद का एक डिक्लेरेशन दे दिया था, declaration of women and citizens, क्योंकि ये इस बात से बहुत नाराज़ थी कि जो भी कुछ हो रहा है उसमें हम औरतों की मदद तो ली जा रही है रिवोल्ट में, बट फाइनली जब राइट्स देने की बात आती है तो हमारे को राइट नहीं दिया जाता, हमारे को जो है बिल्कुल अलग रखा जाता है। तो इसीलिए इन्होंने अपना ही एक अलग डिक्लेरेशन दे दिया था। नाउ अब क्वेश्चन क्या है, compare the manifesto drafted by Olympe de Gouges with the declaration of the rights of man and the citizen. कि ओलंपे डी गॉर्जेस ने जो डिक्लेरेशन दिया था, declaration of women and citizen, उसको आपको कंपेयर करना है with the declaration of the man and the citizen. ठीक है, दोनों में क्या फ़र्क है। ठीक है, अब इसमें अगर आप खुद रीड करो तो आप खुद समझोगे कि इसमें ये बार बार जो है ना इक्वालिटी की बात कर रही हैं between a man and a woman, liberty वगैरह हर चीज़ के बारे में बात कर रही हैं, बट फ्रॉम द नजरिया, but from the view point, from the perspective of both a man and a woman. ये वहाँ पे जबकि अगर आप इसके बारे में बात करो, ये वाला जो था यहाँ पे ये सिर्फ मैन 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 बोल रहे हैं, मतलब they never use the word man and woman, they are only talking about right to equality, right to freedom, right to liberty by and for men, right. इसीलिए इसका नाम भी क्या है, of man and citizen. They do not consider women to be a part of it. ठीक है, वो वुमेन की मदद ले रहे हैं रेवोल्ट में, रेवोल्यूशन में, but when it comes to granting them rights, when it comes to granting them equality, when it comes to granting them freedom और liberty, they take a back seat. तो वो क्या मना कर देते हैं कि नहीं जी ये पॉसिबल नहीं है। जबकि ओलंपे डी गॉर्जेस हर चीज़ में कहीं पे भी ऐसा नहीं करी कि सिर्फ वुमेन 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 के बारे में बात करी है। She is always talking about the equality of man and woman, rights of both man and woman. कह रहे हैं कि हर चीज़ में चाहे, चाहे कुछ भी हो, मैन एंड वुमेन दोनों बराबर, and which is absolutely right. तभी तो जो है इंडिया इतना प्रोग्रेस कर पाएगा और कर रहा है, बिकॉज लेडीज़ को आगे आने का हक मिल रहा है। ठीक है, सो अगेन जो है व्हाट she says is कि एक नेशन क्या है, एक देश कुछ भी नहीं होता, but it is a union of a man and a woman, of a woman and a man. Similarly, uh, same law क्या है, law is the expression of general uh, will, all female and male citizens. Again she is talking about both male and female citizens should have a say either personally or by their representatives in its formulation. कि लॉ के फॉर्मुलेशन में हर एक को हक होना चाहिए, मतलब she is talking about universal franchise for both men and women. औरतों को भी राइट होना चाहिए वोटिंग का एंड टू गेट इलेक्टेड, तभी तो वो भी पार्टिसिपेट कर पाएंगी in the formation of laws.
It should be the same for all. All female and male citizens, again she's talking about both female and male citizens, ठीक है, are equally entitled. No woman is an exception. और वो कह रही है कि कोई, और वो खुद कह रही है कि अगर कोई औरत गलत काम करती है, if she is accused, detain, तो उसके ऊपर भी, तो वो उसको एक्यूज भी करना चाहिए, उसको अरेस्ट भी करना चाहिए, डिटेन भी करना चाहिए, और उसको उसी तरह से ट्राई भी करना चाहिए, पनिश भी करना चाहिए, जैसे कि एक लॉ में परमिटेड है, and should and is equally applicable to both man and woman. ठीक है बेटा, तो आई एम हंड्रेड परसेंट श्योर कि अब आपको जो है ये चैप्टर जो है ना, मेरे को लग रहा है कि अब आपके जो है ना दिमाग में ना सेटल हो गया होगा। हमने बहुत तरीके से कर लिया, हमने चैप्टर को अलग अलग, मैंने मतलब खुद ही इस चैप्टर को अलग अलग पोर्शंस में डिवाइड करके इसको करा है। मतलब ऐसा नहीं है कि साढ़े तीन घंटे की या चार घंटे की एक वीडियो बना दी कि आदमी का दिमाग झन्ना जाए कि हो क्या रहा है और बीच में अपने आप बंद कर दे, नहीं, बिकॉज आई अंडरस्टैंड कि एक घंटे के बाद मेरा दिमाग पागल बन जाता है, तो आपका तो सर्टनली बनता ही होगा बिकॉज आपको इतना सारा पढ़ना है, ठीक है ना। तो I hundred percent agree to that. तो इसीलिए मैं कोशिश कर रही हूँ मैं कि सिर्फ अलग अलग छोटे छोटे वीडियोस बनाऊँ, ठीक है बेटा। हिस्ट्री है, छोटे छोटे वीडियोस तो नहीं बना पा रही हूँ ऑब्वियसली, एक घंटा सवा घंटा कई बार हो जाता है, जबकि मेरी कोशिश है नहीं हो, ठीक है। तो मैंने, हमने एक इंडिविजुअल टॉपिक्स की तरफ भी कर लिया है, हमने इसमें बैक क्वेश्चंस, NCERT क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लिए हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लिए हैं, हमने इसकी समरी भी कर ली है, और अब हमने जो है इसकी विद इन चैप्टर एक्टिविटीज़ भी कर ली है। एंड जो है इसके, अ, एम सी क्यूज़ अभी बने नहीं हैं, तो जैसे ही एम सी क्यूज़ बनेंगे I will put it on my website and I will also notify you. Simultaneously, uh, geography का अगर आपने जो है मेरा नोटिफिकेशन देखा हो तो Geography के जितने भी वीडियो के पीपीटीज़ हैं मैंने जो है अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दिया है। You can go to my website W W dot the Subject Masters dot com. नहीं तो मेरे जितने भी थंबनेल्स हैं उन सब के ऊपर जो है मैंने जो है ब्लू कलर का क्यूआर कोड डाल रखा है, उस क्यूआर कोड को आप स्कैन करिए, straight away reach to my website. वहाँ पे Geography चैप्टर वन पे जाइए और वहाँ पे आपके पास सारे जो है पीडीएफ्स आपके पास अवेलेबल हैं, आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं, तो और आप उनको जो है फाइल अप कर सकते हैं to keep your own ready reckoner, to keep your own notes, so that कि आप कभी भी कहीं पे भी बैठ के पढ़ सके, बिकॉज आई नो आप स्कूल में जो है लैपटॉप या सेलफोन्स नहीं लेके जा सकते। सेम वे जैसे ही हिस्ट्री का प्रिपेयर होते हैं, रेडी होते हैं, I will do that for history also and then you can download it from my website. चलिए बेटा, so till next time, bye and good day and have a great life, and besides that do well in your exams. I am I am hundred percent sure कि आपके एग्जाम्स आने वाले हैं, चाहे यूनिट टेस्ट हो चाहे मिड टर्म्स हो, ठीक है। बस by the way, before leaving, again the same request, like, share and subscribe. Fine, bye, take care and good day.